हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Savita Verma, associate professor. Students, आज हम पढ़ेंगे master artist Francisco Goya, Spanish चित्रकार है। इनका जन्म 30 मार्च 1746 में स्पेन में हुआ और मृत्यु 10 अप्रैल 1828 में। जब इनकी मृत्यु हुई, ये बयासी वर्ष के थे और स्पेनिश चित्रकार के रूप में इन्होंने प्रसिद्धि प्राप्त की। गोया का जन्म एक निर्धन किसान परिवार में स्पेन के आरागोन प्रांत में हुआ। अन्य किसान बच्चों की तरह इनका भी सुबह से शाम तक खेत में परिश्रम करने का काम था। जब वह खेत में काम करते थे, उस समय जली हुई लकड़ियों से पत्थर व चट्टानों पर रेखा चित्र बनाया करते थे। इस छोटे से बच्चे को चित्र बनाता हुआ देखकर गाँव वालों ने उसको गिरजाघर की वेदी पर लटकाने के पट को चित्रित करने का काम दिया और वह उसे चौदह वर्ष की आयु में उसे करने लगे और चौदह वर्ष की आयु में एक सज्जन ने उन्हें अपने खर्च पर कला अध्ययन के लिए सारागोसा शहर भेजा। किंतु वह सारा दिन चित्र बनाते और रात में नशा और नृत्य करते और छुट्टी वाले दिन तलवारों की लड़ाइयाँ वह सांडों से लड़ाई करने में व्यतीत करते थे। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि गोया एक स्पेनिश चित्रकार हैं, वह चित्रकार भी हैं, प्रिंट मेकर भी हैं और लिथोग्राफ भी हैं। कभी कभी आधुनिक कला के जनक कहे जाने वाले स्पेनिश कलाकार फ्रांसिस्को डी गोया ने शाही चित्रों के साथ साथ 700 के दशक के अंत और 1800 के दशक से में अधिक विध्वंसक कार्य किए। अपने जीवन काल में एक प्रसिद्ध चित्रकार फ्रांसिस्को डी गोया ने अपने कौशल को आगे बढ़ाने के लिए एक किशोर के रूप में अपनी कला की पढ़ाई शुरू की और रोम, इटली में अपना समय व्यतीत किया। 1770 के दशक में गोया स्पेनिश शाही अदालत के लिए काम करना शुरू कर चुके थे। उन्होंने ऐसे कार्यों का निर्माण किया जो उनके युग की सामाजिक और राजनीतिक समस्याओं की आलोचना करते थे। गोया का जन्म 30 मार्च 1746 को स्पेन में हुआ था। वह एक ग्वाले के बेटे थे। गोया ने अपनी जवानी का कुछ समय सारागोसा में बिताया। वहाँ उन्होंने 14 साल की उम्र से पेंटिंग का अध्ययन शुरू किया। वह जॉस लुजान मार्टिन का छात्र था। सबसे पहले गोया ने नकल भी सीखी। उन्होंने Diego Rodriguez de Silva y Velazquez और रेम्ब्रांट जैसे कलाकारों के कार्यों से प्रेरणा पाते हुए महान कलाकारों के कार्यों की नकल की और बाद में गोया मैड्रिड चले गए। वहाँ अपने स्टूडियो में फ्रांसिस्को और रोमन ब्यूवाई सुबास के साथ काम करने गए। उन्होंने इटली की यात्रा करके 1770 के आसपास अपनी कला शिक्षा को आगे बढ़ाने की मांग की। रोम में गोया ने वहाँ के क्लासिक कार्यों का अध्ययन किया। जर्मन कलाकार एंटन राफेल मैंगस के माध्यम से गोया ने स्पेन के शाही परिवार के लिए काम करना शुरू किया। उन्होंने पहले टेपेस्ट्री कार्टून चित्रित किए, जो आर्टवर्क थे, जो मैड्रिड के एक कारखाने के लिए बने हुए टेपेस्ट्री के मॉडल के रूप में काम करते थे। इन कार्यों में द पार्सोल 1777 और द पाटरी वेंडर 1779 जैसे रोज़मर्रा के जीवन के दृश्य शामिल थे। 1779 में गोया ने शाही दरबार में एक चित्रकार के रूप में कार्य किया। अगले वर्ष उन्होंने सैन फर्नांडो के रॉयल एकेडमी में प्रवेश लिया। उन्होंने अपनी इस वृद्धि को जारी रखा। अब गोया ने एक कलाकार के रूप में अपनी प्रतिष्ठा स्थापित करनी शुरू की। 1792 में गोया एक अनजान बीमारी से पीड़ित होकर पूरी तरह से बहरे हो गए। उन्होंने अपनी वसूली के दौरान गैर कमीशन चित्रों का काम करना शुरू कर दिया, जिसमें जीवन के सभी क्षेत्रों की महिलाओं के चित्र भी शामिल थे। अब उनकी शैली कुछ हद तक बदल गई थी। पेशेवर रूप में कामयाब होने के लिए गोया ने सत्रह में रॉयल अकादमी का निदेशक के रूप में चयनित किया गया। वह शाही प्रतिष्ठा का हिस्सा हो सकते थे, लेकिन उन्होंने अपने काम में स्पेनिश लोगों की दुर्दशा को नजरअंदाज नहीं किया। नक्काशी और नक्काशी की ओर मुड़ते हुए गोया ने 1799 में लॉस क्रेपिचोस नामक चित्रों की श्रृंखला बनाई, जिसे राजनीतिक और सामाजिक घटनाओं के रूप में देखा गया। 80 प्रिंट ने देश में व्याप्त भ्रष्टाचार, लालच और दमन का पता लगाया। यहाँ तक कि अपने आधिकारिक काम में गोया को लगता है कि उन्होंने अपने विषयों पर आलोचनात्मक नज़र डाली है। उन्होंने 1800 के आसपास किंग चार्ल्स फोर्थ के परिवार को चित्रित किया, जो उनके सबसे प्रसिद्ध कार्यों में से एक हैं। कुछ आलोचकों ने टिप्पणी की कि यह चित्र एक यथार्थवादी चित्र की तुलना में एक कैरिकेचर से अधिक लग रहा है। कैरिकेचर मतलब कार्टून। गोया ने अपनी कला का उपयोग देश के इतिहास के क्षणों को रिकॉर्ड करने के लिए भी किया। 1808 में फ्रांस नेपोलियन बोनापार्ट के नेतृत्व में स्पेन पर आक्रमण किया। नेपोलियन ने अपने भाई जोसेफ को देश के नया नेता के रूप में स्थापित किया। जब वह नेपोलियन के अधीन एक अदालत में चित्रकार के रूप में थे तो गोया ने युद्ध की भयावहता को दर्शाने वाली श्रृंखला तैयार की। 1814 में स्पेनिश रॉयल्टी के बाद राजगद्दी हासिल की, फिर उन्होंने दी थर्ड ऑफ़ मई चित्रित किया। एक पेंटिंग इन्होंने और चित्रित की थी, द सेकंड ऑफ़ मई, यानी कि दो मई और तीन मई, जिसमें युद्ध की सच्ची मानवीय लागत दिखाई दी। यह फ्रांसीसी नेताओं के खिलाफ मैड्रिड में विद्रोह को दर्शाता है। फर्डिनेंड सेवंथ के साथ जब सत्ता में आए, सत्ता में रहे, गोया ने जोसेफ बोनापार्ट के लिए काम करने के बावजूद स्पेनिश कोर्ट में अपना स्थान बना के रखा। फर्डिनेंड ने कथित तौर पर एक बार गोया से कहा था कि आप गले लगाने के लायक नहीं हैं, लेकिन क्योंकि आप एक महान कलाकार हैं, इसलिए हम आपको क्षमा करते हैं। स्पेन में अन्य लोग इतने भाग्यशाली नहीं थे, क्योंकि राजा ने उदारवादियों पर नकेल कसने की मांग की। उन्होंने देश की एक संविधान, देश को एक संवैधानिक राज्य बनाने की मांग की। बाद में राजनीतिक माहौल इतना तनावपूर्ण हो गया कि गोया स्वेच्छा से 1824 में निर्वासन चले गए। अपने खराब स्वास्थ्य के बावजूद गोया ने सोचा कि वह स्पेन से बाहर सुरक्षित हो सकते हैं। गोया फ्रांस के बार्डो शहर चले गए, जहाँ उन्होंने अपना शेष जीवन बिताया। इस समय के दौरान उन्होंने पेंट करना जारी रखा। उनके कुछ बाद के कार्यों में निर्वासन में रहने वाले दोस्तों के चित्र भी शामिल थे।
गोया की मृत्यु 16 अप्रैल 1828 को फ्रांस के बार्डो शहर में हुई थी। गोया ने अपने कला शिक्षकों फ्रांसिस्को और रामोन व्यू ए वाई सुबोस की बहन जोसफा वेयू वाई सुभाष से शादी की और उनके एक बच्चा था जो वयस्क होकर पुत्र जेविसर बना। आधुनिक कला के पिता के रूप में फ्रांसिस्को डी गोया को हमेशा प्रतिष्ठित कलाकार के रूप में याद किया जाएगा। उन्होंने अनेक बाद की पीढ़ियों को भी प्रभावित किया। उनकी फ़ेमस पेंटिंग्स में से दो मई और तीन मई, यह पेंटिंग गोया ने उस समय बनाई थी जब नेपोलियन की फौज ने स्पेन पर आक्रमण किया था और बेकसूर देशवासियों को का नरसंहार हो रहा था। गली गली में लोग गोलियों से उड़ाए जा रहे थे। बस इन्हीं दृश्यों को देखकर संवेदनशील कलाकार गोया अत्यंत विचलित हो उठे और उन्होंने ऐसा प्रभावशाली चित्र बनाया। गोया ने इस चित्र में नरसंहार का जीता जागता दृश्य उपस्थित किया है। गोया की फ़ेमस पेंटिंग्स में से है ले माजा दे देसनुदा, यानी कि द नेकेड माजा, और है द क्लोथेड माजा। ये उन्होंने 1700 द नेकेड माजा को इन्होंने 1790 से 1800 तक में कंप्लीट किया। द क्लॉथेड माजा को इन्होंने 1800 से 1805 में कंप्लीट किया। नेक्स्ट है, यह इनका प्रिंट है जो 21.5 सेंटीमीटर और 15 सेंटीमीटर इसकी है। पेंटिंग का नाम है the sleep of reason produce monsters. Goya अपनी प्रिंट के लिए इतने ही प्रसिद्ध थे जितने कि वह अपने चित्रों के लिए। उनके चार प्रमुख प्रिंट श्रृंखलाओं में से यह एक फ़ेमस प्रिंट है। इनकी नेक्स्ट फ़ेमस प्रिंट है the sleep of reason produce monsters. यह एक प्रिंट है 21.5 सेंटीमीटर इंटू पंद्रह पंद्रह सेंटीमीटर का ये प्रिंट है। गोया अपने प्रिंट के लिए उतने ही प्रसिद्ध हैं जितने कि वह अपने चित्रों के लिए। उनकी चार प्रमुख प्रिंट श्रृंखलाओं में से यह एक यह एक है। चित्र नींद की वजह से राक्षसों का उत्पात करती है। श्रृंखला में एक सोते हुए को चित्रित किया है जो अजीब उल्लूनुमा पक्षियों के झुंड से घिरे हुए हैं। गोया ने उसमें कई जानवरों को दर्शाया है जो प्रतीकात्मक अर्थ रखते हैं।
उल्लू और चमगादड़ अज्ञानता और बुराई का प्रतिनिधित्व करते हैं। बकरी के सिर के साथ चमगादड़ एक शैतानी संदर्भ हो सकता है। पूरी श्रृंखला में जादू टोना दर्शाया गया है। नेक्स्ट है Charles fourth of Spain and his family. ये इन्होंने, मैंने पहले भी बताया था, ये इन्होंने उस फैमिली को पेंट किया है, यह मैं पहले आपको बता चुकी हूँ। Thank you.